Friends, welcome आप सभी का मेरे YouTube channel SK video and photo editing पर। Friends, जैसे मेरे पास एक ये docoments है जो ये गलती से मुड़ गया है और कई बार हमारे docoments गलती से फट भी जाते हैं और इस तरह से मुड़ भी जाते हैं या फिर ख़राब हो जाते हैं, तो उनको हम जैसे इसकी फ़ोटो कॉपी करेंगे तो इसमें ये मुड़े हुए के इस तरह से फ़ोटो कॉपी में निशान भी आएंगे और इन निशानों को हम अपने एडोब Photoshop 7.0 में किस तरह से हटाएंगे, आज की वीडियो में हम यही सीखेंगे। जैसे इसमें ये निशान वगैरह बहुत से दिखाई दे रहे हैं, इस तरह से हमें इनको हटाने के लिए सबसे पहले इसको स्कैनर में लगाना है। स्कैन करेंगे इस docoments को। मेरे पास एक स्कैनर है ये, तो इसको मैं स्कैनर में लगाता हूँ एक बार। तो इस तरह से हम इसको स्कैनर में लगाएंगे और अपने स्कैनर को हमें दबा के रखना है इस तरह से। और Friends, अब आगे की वीडियो Photoshop में देखते हैं।
Friends, स्कैनर में अपने docoments को लगाने के बाद आप चाहे तो अपने स्कैनर से डायरेक्ट भी स्कैन कर सकते हैं या फिर यहाँ अपने Photoshop में भी उसको स्कैन कर सकते हैं। Photoshop में स्कैन करने के लिए फाइल पे जाएंगे और यहाँ पे इंपोर्ट पे जाएंगे। यहाँ आपका जो भी प्रिंटर होगा उसका नाम यहाँ पे शो करेगा। मेरे पास एचपी का प्रिंटर है तो मैं इस पर एक बार क्लिक करूँगा। आपको भी अपने जो भी आपका प्रिंटर है उस पर क्लिक करना है और इस तरह से ये हमारा इसमें प्रीव्यू scanning हो रहा है, जो इसमें हमें अपना docoments दिखाई देगा। तो Friends, हमारे ये स्कैनर में जो docoments रखा था वो यहाँ पे इसका प्रीव्यू दिखाई दे रहा है। हमें इसको यहाँ से रेजोल्यूशन चेंज करना सिर्फ, और हमें यहाँ पे कुछ चेंज नहीं करना है। रेजोल्यूशन यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमें 300 DPI पे क्लिक करना है और फिर हमें यहाँ एक्सपेक्ट पे क्लिक करना है और ये इस तरह से स्कैन होने लग जाएगा हमारा docoments. तो Friends, ये हमारा डॉक्यूमेंट स्कैन हो चुका है। सबसे पहले हमें इसको सेव करना है। यहाँ सेव करने के लिए हम फाइल में जाएंगे, यहाँ सेव एज पे जाएंगे और आप इसको अपनी फ़ाइल में जहाँ सेव करना चाहे वहाँ इसको सेव कर सकते हैं। मैं इसको यहाँ पे सेव कर लेता हूँ और सेव पे क्लिक करेंगे। फिर हमें ओके पे क्लिक करना है। अब हमें इसको सबसे पहले यहाँ अपनी लेयर बॉक्स में जाना है। अगर आपका लेयर बॉक्स यहाँ शो नहीं करे तो यहाँ विंडो में जाके और लेयर्स पे क्लिक करेंगे तो आपका ये शो कर जाएगा। और यहाँ से हमें इसका लॉक हटाना है, डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से इसको ओके करना है तो ये हमारा इस docoments का लॉक हट जाएगा। अब Friends, जैसे इसमें ये पेज के मुड़े हुए निशान काफ़ी ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं तो इनको हम कैसे क्लियर करेंगे, उसके लिए हमें यहाँ सबसे पहले सिलेक्ट में जाना है। यहाँ से हम कलर रेंज पे जाएंगे। कलर रेंज पे आने के बाद सबसे पहले हमें यहाँ से हाईलाइट्स पे क्लिक करना है। इसके बाद हमें शैडो पे क्लिक करना है और फिर हम यहाँ से सैंपल कलर लेंगे। ये हमारा सैंपल कलर है, इसको हम यहाँ पे एक बार सिलेक्ट करेंगे तो ये हमारा इस तरह से टेक्स्ट इसमें सिलेक्ट हो जाएगा और इसको फ्यूजन को हम बढ़ा घटा सकते हैं, इस तरह से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये सेकंड प्लस पे हमें ओके करना आई ड्रॉप्स पे, और अब की बार हमें इसको कलर को इस तरह से सिलेक्ट करना है। इस तरह से हम सेलेक्ट करेंगे और फ्यूजनिस को हम कम करेंगे इस तरह से, तो हमारे इस तरह से टेक्स्ट पूरा इसमें क्लियर दिखाई देगा। और अब हमें यहाँ नीचे आना सिलेक्शन प्रीव्यू पे, यहाँ पे हमें चार ऑप्शन मिलेंगे, grey scale, black matte, white matte और क्विक मैट। हमें वाइट मैट पे क्लिक करना है तो ये हमारे इससे निशान वगैरह सब हट जाएंगे। और अब हमें यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है। तो इस तरह से Friends हमारा जो टेक्स्ट है इसके ये सिलेक्शन बन जाएगा। और Friends सिलेक्शन बनने के बाद यहाँ पे मास्क पे एक बार क्लिक करना है तो ये इस तरह से हमारा मास्क तैयार हो जाएगा और इसमें पीछे की बैकग्राउंड डिलीट हो जाएगी और हमारा जो टेक्स्ट है वो इसमें ऐसा कि ऐसा रह जाएगा। अब Friends इसमें हम एक न्यू लेयर लेंगे, यहाँ पे न्यू लेयर पे क्लिक करेंगे और नीचे यहाँ बैकग्राउंड में वाइट कलर रखेंगे। Friends वाइट कलर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हम लेयर को लेयर में ये कलर फिल करेंगे। इसके लिए हमें अपने कीबोर्ड से कंट्रोल दबा के और बैक स्पेस प्रेस करना है तो ये वाइट इस तरह से हो जाएगा। अब Friends लेयर बॉक्स में जाके इस न्यू लेयर को हमें अपने टेक्स्ट के नीचे लेके आना है इस तरह से। तो ये Friends हमारे टेक्स्ट इसमें इस तरह से आ जाएंगे। अब हमें इनको थोड़ा डार्क लाइट करना है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और कंट्रोल एम प्रेस करेंगे और इसको इस तरह से डार्क कर सकते हैं और ओके पे क्लिक करेंगे। Friends आप देख सकते हैं जो हमारे पेज में मुड़े हुए के निशान थे वो इस तरह से बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। Friends इसमें जो ये आपको निशान दिखाई दे रहे हैं ये इसमें इस पेन के ही निशान है, क्योंकि मैंने ये आपको सिखाने के लिए इस पेज को मोड़ के दिखाया था तो ये निशान इसमें लगे हुए हैं। तो Friends इस तरह से आप अपने किसी भी docoments को अपने एडोब Photoshop 7.0 में बहुत आसानी से ठीक कर सकते हैं और उसको प्रिंट आउट करके कहीं पे यूज कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ Friends वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.